जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। SS Rajamouli Mahabharata के कुछ उन चुनिंदा डायरेक्टर्स में से एक हैं जिनकी तरफ पब्लिक एक उम्मीद भरी निगाह से देखती है कि यार ये कुछ बनाएंगे तो ये अच्छा ही बनाएंगे। दरअसल जब से बाहुबली आई है तब से पब्लिक यही एक्सपेक्ट कर रही है SS Rajamouli से कि ये mahabharat को लेकर कुछ ना कुछ घोषणा करें जिससे कि हम लोग mahabharat को देख सकें। अब इसको लेकर SS Rajamouli ने एक बहुत बड़ी बात कही है और उनका कहना है कि भाई अब वो 10 पार्ट की mahabharat की सीरीज़ लाने वाले हैं, 10 पार्ट की। और ऑब्वियस सी बात है, जब 10 पार्ट में ये मूवी बनेगी तो कितनी ग्रैंड स्केल की होगी आप खुद समझ सकते हैं। जहां एक तरफ हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि बाहुबली के दूसरे पार्ट ने किस कदर का हल्ला मचाया था, तो mahabharat के बारे में तो हम बिल्कुल समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्या बनने जा रहा है। दरअसल भारतीय सिनेमा को बाहुबली और आरआर जैसी सुपरहिट फिल्में देने वाले मशहूर डायरेक्टर SS Rajamouli की अगली फिल्म का दर्शक बेसब्री से इंतजार हमेशा ही करते रहते हैं। इस बीच राजमौली ने खुलासा किया है कि वो लंबे समय से, अ, धर्म ग्रंथ mahabharat पर फिल्म बनाने के लिए सपना देख रहे हैं और इसे वो जल्द ही पूरा भी करने वाले हैं। SS Rajamouli ने हैदराबाद में 14 से 16 अप्रैल 2023 तक हुए एक इवेंट में ये बात कही। उनका वीडियो अब सोशल मीडिया पर खासा वायरल हो रहा है। इस दौरान उनसे mahabharat को लेकर सवाल पूछा गया कि क्या वो टेलीविजन पर 266 एपिसोड के शो mahabharat को एक फिल्म में बदलने के अपने लंबे समय के सपने को जल्द पूरा करेंगे? क्या ये उनके आगामी प्रोजेक्ट्स का एक बड़ा हिस्सा बनने वाला है? इसके जवाब में उन्होंने कहा कि ये मेरे लिए बेहद मुश्किल सवाल है। अगर मैं mahabharat बनाने की बात करता हूं तो मुझे mahabharat के संस्करण जो कि देश में उपलब्ध हैं उन सभी को पढ़ने में ही कम से कम एक साल लग जाएगा। मैं उन सभी को पढ़ना चाहता हूं। मैं केवल ये मान सकता हूं कि ये फिल्म 10 भागों में बनेगी और जो इन सभी ग्रंथों को पढ़ने में मुझे दस, एक साल लगेगा, उस एक साल में एक भी शब्द मैं नहीं लिख सकता क्योंकि सिर्फ पढ़ने पढ़ने में ही इतना टाइम लग जाएगा। उन्होंने आगे ये भी कहा कि mahabharat को बनाने का जो प्रोजेक्ट है ये उनकी ज़िंदगी का उद्देश्य है। अब तक जो भी फिल्में वो बनाते आए हैं उनमें उन्हें mahabharat को कैसे बनाया जाए यही उन्होंने सीखा है। राजमौली से जब पूछा गया कि क्या वो अपने दर्शकों को इस देश के लोगों के लिए ये फिल्म बनाना चाहते हैं, तो डायरेक्टर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि वो, अ, सिर्फ इस बार खुद के लिए mahabharat बनाना चाहते हैं और कुछ भी नहीं। जाहिर सी बात है, mahabharat बनाने को लेकर जो ये टिप्पणी करी गई है, अ, SS Rajamouli के द्वारा, ये वाकई में बहुत बहुत ज़्यादा एक ऐसा एपिक मोमेंट है जिसका कि शायद हर कोई इंतज़ार कर रहा है। वहीं इससे पहले एक और इंटरव्यू के दौरान राजमौली ने बताया था कि उन्होंने कई धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया है, तीर्थ यात्रा करी है, भगवा वस्त्र भी धारण किया है। बता दें कि SS Rajamouli की फिल्म आरआरआर को देश के साथ साथ दुनिया भर में काफ़ी सराहना मिली थी। आरआरआर के अलावा राजमौली की फिल्म बाहुबली और बाहुबली 2 को भी दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया था। जनवरी 2023 में राजमौली ने New York film critics circle awards में, अ, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार भी जीता था। उनकी फिल्म आरआरआर के गाने नाटू नाटू ने ऑस्कर अवार्ड भी जीता है। तो ऐसे में इतने क्रिटिकली अक्लेम्ड डायरेक्टर के द्वारा अगर mahabharat बनाई जाती है तो ऑब्वियस सी बात है वो जिस स्केल पे बनेगी, जिस लहजे में बनेगी, वो काफ़ी ज़्यादा शानदार और एपिक होगा। और वैसे भी आज के समय में इस प्रकार की मूवीज़ के बनने की ज़रूरत भी है जिससे कि धर्म का प्रचार सही तरीके से हो सके और जो युवा धर्म से दूर जाते जा रहे हैं उनको ये चीज़ समझ में आए कि भाई आखिर में आपको लौट के तो यहीं आना है। क्या कहना है आपका इस बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।